नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। तो आज के क्लास में हम देखने वाले हैं CGGS का पार्ट फाइव। हम लोग CGGS का, अ, एमसीक्यू सीरीज कर रहे हैं, जिसमें आज का लेक्चर रहेगा पार्ट फाइव का। एमसीक्यू के थ्रू ही हम लोग CGGS का बहुत सारा पोर्शन कवर कर लेंगे। और इसके साथ ही हमारे चैनल में फिजिक्स का भी सीरीज चल रहा है, ठीक है, फिजिक्स एमसीक्यू चल रहा है। तो आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए, क्योंकि ये पूरे परीक्षा तक चलने वाले हैं, जो कि प्रयोगशाला परिचालक में साइंस का पूरा साठ नंबर का रहा है और CGGS का पूरा चालीस नंबर का, उसमें इंडियन जीएस का सिर्फ भूगोल ऐड है। तो आप एमसीक्यू के थ्रू ही बहुत सारा आप अपना सिलेबस कवर कर सकते हैं। और इसके साथ ही अगर आपको इसका Course Purchase करना है तो Yogendra Sahu Classes app download कर सकते हैं। वहाँ इसके बहुत ही कम फीस में कोर्स और Test Series लॉन्च की गई है, तो आप जाइए और Test Series ज्वाइन कीजिए। देखते हैं आज CGGS का पहला क्वेश्चन, जंगल सत्याग्रह और उसके नेता का क्या करना है, मिलान करना है। तो रुद्री नवागांव, रुद्री नवागांव कब हुआ? ये सभी जो जंगल सत्याग्रह हैं वो सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रथम चरण के दौरान हो रहे थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम चरण कब हो रहा था? तो उन्नीस सौ तीस में हो रहा था। और उसी समय क्या हो रहा था, छत्तीसगढ़ में अलग-अलग जगहों पे जंगल सत्याग्रह हो रहा था। तो जंगल सत्याग्रह देखते हैं और उसके नेतृत्वकर्ता कौन थे ये देखते हैं। तो रुद्री नवागांव ये हुआ था अगस्त उन्नीस सौ तीस में। इसके नेता कौन थे? रुद्री नवागांव, जो कि धमतरी जिले में हो रहा था। ये कौन सा? नथुजी जगताप। इसके साथ ही नथुजी जगताप के साथ ही उसमें नारायण राव मेघावाले, छो-, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, सुंदरलाल शर्मा भी इनके सहयोगी थे। इसमें नथुजी जगताप और नारायण राव मेघावाले को, नारायण राव मेघावाले की क्या हुई थी, इसमें गिरफ्तारी हुई थी रुद्री नवागांव में। और इसी समय पुलिस की बर्बरता के कारण, उनके द्वारा गोली चालन किए जाने के कारण सिंधु कुमार और रलू की मृत्यु भी हो गई थी। किसमें? तो रुद्री नवागांव में। अब तमोरा, तमोरा जंगल सत्याग्रह ये हुआ था सितंबर उन्नीस सौ तीस। कितना सितंबर? तो नौ सितंबर उन्नीस सौ तीस को हुआ था, ठीक है, तमोरा। और इसके नेता कौन थे? तो तमोरा जंगल सत्याग्रह के नेता थे यति यतनलाल जैन। इसके साथ इनके सहयोगी कौन थे? तो शंकरलाल गनौद वाले उनके सहयोगी थे। जो तमोरा जंगल सत्याग्रह था उसके लिए अरिमर्दन गिरी को डिटेक्टर नियुक्त किया गया था। किसकी बात करी मैं? तमोरा जंगल सत्याग्रह की, ठीक है। किसको डिटेक्टर नियुक्त किया गया था? अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो क्या लेंगे आप लोग? अरिमर्दन गिरी। नेता कौन थे उसके? यति यतनलाल जैन और शंकरलाल गनौद वाले। एक बात और इसमें याद रखना है कि इसी जंगल सत्याग्रह के दौरान बालिका दयावती ने जो ब्रिटिश अधिकारी है उसको तमाचा मारा था, क्योंकि वो उसका क्या करता, मार्ग को अवरुद्ध कर रहा था, मतलब उनका रास्ता रोक रहा था। इस तो, तो यहाँ तक क्लियर। आगे बढ़े। पकारिया जंगल सत्याग्रह ये कब हुआ था? अक्टूबर 1930 में। और इसके पकारिया वाले के नेता थे अयोध्या प्रसाद जैन। और पोड़ी गांव, पोड़ी गांव ये कौन सा वाला है? ये बिलासपुर वाला है। पोड़ी गांव सीपत जंगल सत्याग्रह ये भी हुआ था अक्टूबर 1930 में। और इसके नेता कौन थे? तो रामाधर दुबे थे। ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। इसमें बोलना है सही विकल्प का चयन कीजिए। तो कथन देखते हैं कौन सा कथन सही है और कौन सा गलत। तो पहला कथन क्या है? प्रफुल्ल कुमारी देवी छत्तीसगढ़ की द्वितीय महिला शासिका थी। तो द्वितीय शासिका थी क्या? बिल्कुल गलत। क्यों? क्योंकि वह छत्तीसगढ़ की पहली महिला शासिका थी। दूसरा कथन क्या बोल रहा है? प्रफुल्ल कुमारी देवी का राज्याभिषेक सन 1916 में हुआ था, तो ये भी बिल्कुल गलत है। उनका राज्याभिषेक हुआ था 1922 में, रुद्र प्रताप देव की मृत्यु के बाद 1922 में। तो दूसरा कथन भी गलत हो गया। तीसरा कथन क्या बोल रहा है? राज्याभिषेक के समय प्रफुल्ल कुमारी देवी की आयु 12 वर्ष थी। तो ये ये कथन बिल्कुल सही है। मतलब क्या हो गया? एक और दो गलत है लेकिन कथन तीन सही है। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथक छत्तीसगढ़ राज्य के लिए जनवरी 1956 में डॉक्टर खूबचंद बघेल ने निम्नलिखित में से कौन सा संगठन स्थापित किया था? तो छत्तीसगढ़ को एक अलग राज्य बनाने के लिए अलग अलग राजनेताओं के द्वारा बहुत सारे पार्टी मतलब संगठन स्थापित किया गया था। तो इसमें किनके द्वारा स्थापित संगठन का नाम पूछा है? डॉक्टर खूबचंद बघेल के द्वारा। उनके द्वारा दो संगठन स्थापित किए गए थे, एक 1956 में और एक 1967 में। तो 1956 वाला कौन सा था? छत्तीसगढ़ पंचायत, छत्तीसगढ़ महासभा, छत्तीसगढ़ मोर्चा या छत्तीसगढ़ संघर्ष समिति। तो खूबचंद बघेल के द्वारा 1956 में छत्तीसगढ़ महासभा का गठन किया गया था पृथक छत्तीसगढ़ हेतु मांग के लिए। और 1967 में तो छत्तीसगढ़ भातृत्व संघ।
छत्तीसगढ़ भातृत्व संघ का भी स्थापना किन्होंने किया था? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल ने। तो यहाँ तक क्लियर। 1946 में 1946 में ठाकुर प्यारेलाल सिंह के द्वारा छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का भी गठन किया गया था। और आप लोग बताएंगे कि शंकर गुहा नियोगी के द्वारा कौन-कौन से संगठन का गठन किया गया था, ये आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ कि शंकर गुहा नियोगी के द्वारा कौन से संगठन का गठन किया गया था। चलो एक हिंट भी मैं दे देती हूँ कि उनके द्वारा दो संगठन का गठन किया गया था। जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में क्रियाशील जनसंख्या का प्रतिशत कितने हैं? जो छत्तीसगढ़ में जो क्रियाशील जनसंख्या है उसका परसेंटेज क्या था जनगणना 2011 के अनुसार? 48.69, 47.69, 49.69, ठीक है। तो इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? 47.69 परसेंटेज क्या था क्रियाशील जनसंख्या का परसेंटेज है छत्तीसगढ़ में। किसके अनुसार पूछेगा? तो जनगणना 2011 के अनुसार। पांचवा पांचवा क्वेश्चन है हमारा, लाइवलीहुड कॉलेज में प्रवेश के लिए क्या अर्हता वांछित है? मतलब उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए लाइवलीहुड कॉलेज में जब हम अगर हमको एडमिशन चाहिए तो? बारहवीं उत्तीर्ण, आठवीं उत्तीर्ण, स्नातक या इनमें से कोई नहीं। तो लाइवलीहुड कॉलेज जिसको क्या बोलते हैं, गुजर बसर कॉलेज भी बोलते हैं, गुजर बसर कॉलेज। तो यहाँ एडमिशन के लिए किसी भी शैक्षणिक अर्हता की आवश्यकता नहीं होती, मतलब अगर कोई पढ़ा लिखा भी नहीं है उसको भी यहाँ एडमिशन मिल जाएगा। यहाँ क्या होता है, कौशल प्रशिक्षण दिया जाता है ताकि वे क्या कर सके, रोजगार प्राप्त कर सके, ठीक है। जैसे कि, अ, कि कोई लड़की है तो उसको सिलाई कार्य सिखाया जा रहा है या पार्लर कोर्स कराया जा रहा है या और कुछ। वैसे ही यहाँ युवक और युवतियों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। तो अभी तो ये छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में चालू हो गया है, लेकिन सबसे पहले चालू हुआ था 2012 में। कहाँ? तो दंतेवाड़ा जिला में, दंतेवाड़ा जिला के ग्राम जवांगा में ये पहला कॉलेज खुला था, लाइवलीहुड कॉलेज। डीपाडीह किन नदियों के संगम पर स्थित है? डीपाडीह एक पुरातात्विक स्थल है जो कि कौन से जिले में है? तो वो है बलरामपुर में, बलरामपुर जिले में अवस्थित है डीपाडीह। अब ये डीपाडीह किन किन नदियों के संगम पर है? तो डीपाडीह एक कान्हा लिखा है, मतलब इसका मतलब है कन्हार, ठीक है। तो कन्हार के संग, कन्हार के नदी के किनारे है। इसके साथ और कौन सा? तो सूर्या और गलफुला। खारून नहीं आएगा, खारून तो यहाँ हमारे रायपुर साइड में है। तो आंसर क्या हो जाएगा? एक, तीन और चार, ठीक है। ये क्या हो जाएगा? हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन से जिले में अवस्थित है पूछेगा तो याद रखना बलरामपुर। कौन सी नदी? तो कन्हार, सूर्या और गलफुला नदी।
बारसूर में बह रही इंद्रावती नदी पर बनने वाली बनने वाली सात धारा जलप्रपात में बोध धारा, पांडव धारा, कृष्ण धारा, शिव धारा, शिव बाण धारा, शिव चित्र धारा, इसके साथ सातवां धारा कौन सा है? ठीक है, इंद्रावती नदी में एक जलप्रपात है जिसका नाम है सात धारा। यहाँ सात अलग अलग धारा जिसका अलग अलग नाम है, तो छह धारा का नाम दे दिए गए हैं और सातवां धारा का हमको नाम पूछा है। तो छह धारा मैं एक बार फिर से रिपीट करी हूँ ताकि वो भी आपको याद हो जाए। एक है बोध धारा, दूसरा कौन सा है पांडव धारा, ठीक है, और कृष्ण धारा, शिव धारा, शिव चित्र धारा और एक क्या बाण धारा। इसको कैसे याद रखेंगे? पांडव लोग कृष्ण के साथ रहते थे तो पांडव धारा और कृष्ण धारा एक साथ याद हो जाएगा। और पांडव में जो अर्जुन था वो धनुष लेके चलता था, धनुष में किसका यूज होता था? बाण का, तो बाण धारा याद रहेगा। फिर वो लोग किसकी पूजा करते थे? तो शिव की पूजा करते थे, तो शिव धारा। और शिव की पूजा कैसे करते थे? तो शिव का चित्र देख कर करते थे, तो शिव चित्र धारा ऐसे याद हो जाएगा। और एक क्या है? बोध, तो बोध धारा को ऐसे ही याद कर लेना। सातवां धारा कौन सा है ये आपको बताना है। तो सातवां धारा क्या है? कर्ण धारा, कपिल धारा, दूध धारा या फिर द्रोण धारा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कपिल धारा। अब इसको कैसे रिलेट करके याद रखोगे कि उन, उनके समय ऋषि कौन थे? तो कपिल ऋषि थे, तो कपिल धारा से आपको ये याद हो जाएगा सातों धारा का नाम। और कौन सी नदी में है ये? तो इंद्रावती नदी में है। देखते हैं आठवां क्वेश्चन, खनिज से निम्नांकित कोयला क्षेत्रों में भंडार की दृष्टि से कौन सा छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा क्षेत्र है जहाँ पर क्या मिल रहा है? कोयला। तो भंडार की दृष्टि से बोल रहे हैं, उत्पादन की दृष्टि से नहीं बोल रहा है, ठीक है। तो कोरबा, हसदो, अरंग, तातापानी, रामकोला या फिर मांड रायगढ़। तो भंडार की दृष्टि से सर्वाधिक कोयला कहाँ पे? तो मांड रायगढ़ में। जो मांड नदी घाटी है वही सबसे ज्यादा क्या मिलता है? कोयला मिलता है हमारे छत्तीसगढ़ में। मांड नदी घाटी को आप लोग याद रखेंगे। जैविक खेती योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में कौन सा जिला पूर्ण जैविक जिला के रूप में शामिल नहीं किया गया है, पूछा है ना। तो किसको किसको शामिल किया गया है पहले ये जान लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ के ऐसे पांच जिले हैं जिनको पूर्ण रूप से जैविक जिला घोषित किया गया है। तो वो पांच जिले कौन कौन से हैं? तो एक तो गरियाबंद है, और कौन सा है? एक सुकमा है, और कौन सा है? बीजापुर है। और बाकी दो ठो कौन सा छूट गया? तो वो छूट गया है दंतेवाड़ा और नारायणपुर। तो ये तो हो गए पांच जिले। तो कौन सा नहीं है, कौन सा आंसर हो जाएगा? राजनांदगांव नहीं है, ठीक है। ये 27 जिले के अनुसार बनाया गया था कि जैविक खेती योजना, तो पांच जिलों को पूर्ण जैविक जिला घोषित कर, कर दिया गया था, मैंने बताया कौन सा, गरियाबंद, सुकमा, बीजापुर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर। और जो बाकी बचे 22 जिले थे उनके एक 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 विकास खंड को क्या बनाया गया था? पूर्ण जैविक विकास खंड बनाया गया था।
बढ़ते हैं आगे दसवें प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न क्या पूछ रहे हैं? छत्तीसगढ़ राज्य के मड़वा तेंदुभाटा ताप विद्युत गृह जांजगीर चांपा की विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है? एक पावर प्लांट है मड़वा तेंदुभाटा ताप विद्युत गृह कहाँ पे है? तो ये है जांजगीर चांपा में। तो उसका विद्युत क्षमता कितना है? 500 मेगावाट, 840 मेगावाट, 1000 मेगावाट या 440 मेगावाट। तो जो 1000 मेगावाट है ये इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब मड़वा तेंदुभाटा ताप विद्युत गृह में उसका क्षमता कितना है? 1000 मेगावाट। यहाँ 500 मेगावाट 500 मेगावाट का दो यूनिट लगा है तो टोटल कितना विद्युत क्षमता? हजार विद्युत, हजार मेगावाट विद्युत क्षमता। तो देखते हैं कौन से उद्योग किससे संबंधित है। तो त्रिफला चूर्ण, त्रिफला चूर्ण किससे संबंधित है? तो ये है आंवला, हर्रा और बहेड़ा। ठीक है, त्रिफला चूर्ण किससे किससे संबंधित है? आंवला, हर्रा, बहेड़ा। लाख उद्योग, लाख किससे मिलता है हमको? तो ये मिलता है कुसुम और पलाश से। लाख किससे मिलता है? कुसुम और पलाश से। कोसा उद्योग, तो जो कोसे का कीड़ा रहता है मतलब रेशम का कीड़ा, उसका पालन किसमें किया जाता है? तो ये मिलता है अर्जुन, अर्जुनी के पेड़ में और साजा के पेड़ में। ठीक है, और बीड़ी उद्योग, तो बीड़ी उद्योग किस पर डिपेंड करेगा? तेंदू पत्ते पे। तो ऐसा आप लोग मिलान कर लेना, उसके बाद इधर मैच कर लेना कि किसमें सही आंसर हो जाएगा। जनजाति से नेक्स्ट क्वेश्चन, इस राज्य में बैगा जनजाति में पुनर्विवाह का क्या नाम है? मतलब बैगा जनजाति में पुनर्विवाह को किस नाम से जाना जाता है? पैठू विवाह, खड़ोनी विवाह, लमसेना या फिर खर्ची विवाह। तो जो बैगा जनजाति है जो पुनर्विवाह करती है, पुनर्विवाह से क्या तात्पर्य है? दूसरा विवाह, है ना। अगर किसी के पति की मृत्यु हो गई है या किसी की पत्नी की मृत्यु हो गई है, अगर वो दोबारा शादी करता है तो क्या कहलाएगा? वो पुनर्विवाह। तो बैगा जनजाति में इसे ही किस नाम से जाना जाता है? उसे खड़ोनी के नाम से जाना जाता है, मतलब खड़ोनी विवाह बोला जाता है बैगा जनजाति में। और एक होता है पाटो विवाह। पाटो विवाह भी पुनर्विवाह का ही एक रूप है। ये कौन सी जनजाति में होता है? तो ये होता है कोरकू जनजाति में। कौन सी जनजाति में? कोरकू जनजाति में। किस जनजाति में विवाहित महिलाएं सफेद साड़ी पहनती हैं? ऑप्शन डी मैं यहाँ लिख दे रही हूँ। तो किस जनजाति में विवाहित महिलाएं सफेद साड़ी पहनती है? आमतौर पर तो जो विधवा हो जाती है वो सफेद साड़ी पहनती है। तो छत्तीसगढ़ की ऐसी एक जनजाति है जिसकी महिलाएं क्या पहनती है? सफेद साड़ी पहनती है शादी के बाद, और वो जनजाति है भुंजिया जनजाति। ठीक है, इसको राज्य सरकार के द्वारा क्या विशेष पिछड़ी जनजाति का दर्जा दिया गया है? मैं क्या बोल रही हूँ, राज्य सरकार के द्वारा, ना कि केंद्र सरकार के द्वारा। ठीक है, और भुंजिया किधर निवास करती है? तो भुंजिया निवास करती है गरियाबंद क्षेत्र में। और इनके रसोई घर को क्या कहा जाता है? तो इनके रसोई घर को कहा जाता है लाल बंगला।
ये अपने रसोई घर को सबसे ज़्यादा पवित्र स्थान मानते हैं। किसी भी अन्य व्यक्ति को इसे छूने की इजाज़त नहीं होती है। चाहे उनके घर की बेटी का अगर शादी हो जाता है तो शादी के बाद उसको किचन में आने का परमिशन नहीं रहता। नाहर एक उप जनजाति है। देखो, जो मेन मेन जनजाति है उसके अलग अलग उप जनजाति भी है। तो नाहर एक दिया है उप जनजाति, वो किसका है ये पूछा है, उरांव का, हल, हल्बा का, या फिर कंवर का, या फिर बैगा का। तो जो नाहर उप जनजाति है वो है किसका? बैगा का। नाहर के साथ साथ बिंझवार, भरौतिया, नरोतिया, राई, कोंडवन, मैना, बाद मैना, ये सब क्या है? बैगा जनजाति का क्या है? उप जनजाति है। मैं एक बार लिख दे रही हूँ आप लोगों के लिए। सबसे पहले तो क्या आएगा? बिंझवार। याद करते चलिए साथ में ही, ताकि आपको वीडियो देखते देखते ही याद हो जाए। बात के बात का समय आप किसी अन्य सब्जेक्ट के लिए बचा सकते हो। तो नहार तो हम लोगों ने क्वेश्चन में ही देख लिया। भरौतिया, भरौतिया, उसके बाद याद रखना नरौतिया, उसके बाद याद रखना राई, उसके बाद याद रखना कोंडवन, भैना, बाद भैना, ये सभी किसके उपजनजाति है? तो ये सभी बैगा जनजाति की उपजनजाति है। जैसे कि गोड़ के मुड़िया, माड़िया, अबूझ माड़िया, दंडामी माड़िया, ये सभी उपजनजाति है ना। वैसे ही बैगा की साथ ही में किसके किसके होते हैं? गदबा के, भुंजिया के, जैसे चौखटिया भुंजिया, चिंदा भुंजिया, कोरवा के होते हैं, पहाड़ी कोरवा, मैदानी कोरवा, ऐसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शास्त्रीय परंपरा पर राजा चक्रधर सिंह के द्वारा लिखा गया बत्तीस किलो वजनी पुस्तक है। ठीक है, राजा चक्रधर किससे संबंध रखते थे? कथक से, रायगढ़ घराने के राजा थे। तो इनके द्वारा एक बुक लिखा गया जिसका वजन कितना था? बत्तीस किलो था। उस पुस्तक का नाम क्या है? ठीक है, तालबल पुष्पकार, भुजपरन पुष्पकार, नर्तन सर्वस्व या ताल तोय निधि। तो जो बत्तीस किलो वजनी जो पुस्तक था उसका नाम था ताल तोय निधि। ठीक है, ताल तोय निधि इसी बुक का नाम है। इसके साथ जो बाकी रचनाएं दिए हैं ना, वो भी किसके रचनाएं हैं? राजा चक्रधर सिंह की ही रचनाएं हैं। नर्तन सर्वस्व, भुर्जपरन पुष्पकार या तालबल पुष्पकार, ये सभी भी इनकी ही रचनाएं हैं। लेकिन बत्तीस किलो वाला पूछा था, इसलिए ऑप्शन डी को सही आंसर लेंगे, ताल तोय निधि को। Yogendra Sahu Classes में प्रयोगशाला परिचालक का Test Series मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में लॉन्च किया गया है। तो आप जिनको भी टेस्ट Test Series ज्वाइन करना होगा वो ऐप डाउनलोड करके डायरेक्ट परचेस कर सकते हैं, या फिर Eight double seven zero one two three six eight seven इस नंबर पर कॉल करके भी कोर्स और Test Series के बारे में आप लोग जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। देखते हैं मेला और ये कब कब इन मेलों का आयोजन होता है, ये हमको जोड़ी मिलान करना है। तो देखते हैं राजिम का मेला। तो राजिम का मेला सभी को पता है कि ये माघी पूर्णिमा मेला होता है, माघ पूर्णिमा इसका में आयोजन होता है। तो राजिम का मेला माघ पूर्णिमा। डभरा का मेला, डभरा का मेला लगता है रामनवमी के टाइम, ठीक है। और डभरा कहाँ है? तो ये है सक्ती में पड़ता है अब, ठीक है, सक्ती जिला में। पहले जांजगीर चांपा में पढ़ते थे, अब किसमें याद रखेंगे इसको? सक्ती में। कुटी घाट का मेला, कुटी घाट का मेला का आयोजन होता है बसंत पंचमी के दिन, ठीक है, जब सरस्वती माता की पूजा होती है बसंत पंचमी में तो कुटी घाट का मेला लगता है। और कुटी घाट का मेला कहाँ लगता है? तो ये लगता है जांजगीर चांपा में, जांजगीर चांपा। और महादेव मेला ये लगता है कार्तिक पूर्णिमा को। तो यहाँ तक क्लियर, आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ी व्यंजन जो गेहूं से बनाए जाते हैं उनके नाम हमको बताने हैं, ठीक है, गेहूं से बनाने वाले ऐसे कौन कौन से छत्तीसगढ़ी व्यंजन है? खुरमी, बोबरा, अरसा, चौसेला। तो गेहूं आटे से कौन बनता है? तो वो बनता है खुरमी और बोबरा। ये जो अरसा और चौसेला है ये चावल आटे से बनता है, ठीक है, चावल आटे से बनता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? एक और दो। आप लोगों ने खाया भी होगा, बनाया भी होगा, तो पता होगा आप सभी को। पंडो भाषा किस भाषा परिवार का सदस्य है? छत्तीसगढ़ में तीन भाषा परिवार प्रचलित है। इधर कौन सा? मुंडा भाषा परिवार या मुंडारी जिसको बोलते हैं, और इधर आर्य भाषा परिवार बीच में, और नीचे कौन सा? तो द्रविड़ भाषा परिवार। तो इसमें पंडो, पंडो कौन से भाषा परिवार का सदस्य है? तो पंडो है मुंडारी भाषा परिवार का सदस्य। क्यों? क्योंकि पंडो जनजाति ऊपर में निवास करती है और ऊपर वाले लोगों का कौन सा है? मुंडारी। बस एक अपवाद है, कौन सा अपवाद? तो उरांव जनजाति का कुड़ुक। वो कौन सा है? कुड़ुक जो है वो द्रविड़ भाषा परिवार में आता है। ये बस अपवाद स्वरूप है, ठीक है। और आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे जो नगेशिया जनजाति का जो बोली है, सदरी बोली, वो कौन से भाषा परिवार में आएगा? उन्नीसवां प्रश्न है, लुरकी किसे कहते हैं? आभूषण को, लौकी को, दुबली पतली लड़की को या लुढ़क जाने की क्रिया को? तो लुरकी किसे कहते हैं? तो लुरकी एक प्रकार का आभूषण होता है, छत्तीसगढ़िया आभूषण। ये किसमें पहना जाता है? तो लुरकी पहना जाता है कान में, ठीक है। लुरकी, तितरी, खिनवा, करणफूल, ये सब कान में धारण किया जाता है लुरकी।
सुआ हमर संगवारी के रचनाकार कौन है? ठीक है, सुआ हमर संगवारी के रचनाकार कौन है? तो पहला ऑप्शन दिया है टिकेंद्र टिकरिहा, नंद किशोर तिवारी और लखनलाल गुप्त। तो सुआ हमर संगवारी के रचनाकार है लखनलाल गुप्त। ठीक है, इनकी और रचना कौन कौन सा है? सरग ले डोला आइस, चंदा अमृत बरसाइस, हाथी घोड़ा पालकी, ये सभी लखनलाल गुप्त जी की रचना है। टिकेंद्र टिकरिहा की फेमस रचना है साहूकार ले छुटकारा और नंद किशोर तिवारी की रचना है परेमा और लोकाक्षर उनका एक क्या था, त्रैमासिक पत्रिका था। तो ये रहा आज का 20 क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि अभी तो सिर्फ पाँच सीरीज दिख रहा है आपको और आगे भी ये सीरीज आएगा। और इन सभी सीरीज का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो सभी पीडीएफ आपको प्रोवाइड हो जाएगा Yogendra Sahu Classes ऐप में मात्र तीस रुपये में। ठीक है, ये पीडीएफ फ्री नहीं है, थर्टी रुपीज़ इसके चार्जेस है, लेकिन केवल एक पीडीएफ के नहीं, ये सीरीज़ में जितने भी चलेंगे सभी के पीडीएफ आपको एक साथ प्रोवाइड हो जाएंगे, चाहे वो छत्तीसगढ़ का हो चाहे फिजिक्स का हो। फिजिक्स का भी थर्टी रुपीज़ में मिल रहा है और ये सीजी का भी थर्टी रुपीज़ में आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।